Assalamu alaikum, grade 2. Hope you all are fine. Let's start our lecture 6. Exercise number 9. Write the following numbers in hundreds, tens and units place. Exercise number nine में हमने क्या करना है, हमने नंबर्स को उनकी प्लेस पर लिखना है, बताना है कौन सा नंबर हंड्रेड की प्लेस पर है, कौन सा टेंस की प्लेस पर है और कौन सा यूनिट की प्लेस पर है। ठीक है, हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था प्लेस वैल्यू और मैंने आप लोगों को समझाया भी था कि प्लेस वैल्यू हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा नंबर टेंस, कौन सा नंबर यूनिट और कौन सा नंबर हंड्रेड की प्लेस पर है। तो मैंने आपको बताया था कि हम सबसे पहले अपने राइट हैंड साइड वाले नंबर को देखते हैं और राइट हैंड साइड पर हमेशा जो भी नंबर होगा वो कौन सी प्लेस पर कहलाएगा, वो कहलाएगा यूनिट की प्लेस पर। ठीक है, राइट हैंड साइड पर जो भी नंबर होता है वो यूनिट की प्लेस पर होता है। ठीक है, फिर उसके बाद उसके लेफ़्ट पर जो भी नंबर होगा वो होगा टेंस एंड फिर थर्ड वाला नंबर जो होगा वो होगा हंड्रेड्स। ठीक है, इसी तरह से जब हम एक नंबर को पढ़ते हैं तो उसके अंदर एक नंबर के अंदर डिफरेंट डिजिट्स हो सकते हैं। ठीक है, डिजिट का मतलब होता है जैसे सबसे पहला नंबर हमने पढ़ा 236, यहाँ पर ए वाले में सबसे पहला नंबर जब हम पढ़ते हैं तो वो क्या लिखा हुआ है, 236। बट अगर यहाँ पर हम देखें तो इस एक नंबर के अंदर तीन अलग अलग डिजिट हैं। कौन कौन से हैं? पहला डिजिट है टू, फिर दूसरा डिजिट है थ्री और फिर तीसरा डिजिट है सिक्स। ठीक है, तीन डिजिट मिलकर ये एक नंबर बना रहे हैं। और जब हम इस नंबर को पढ़ते हैं तो हम कैसे पढ़ते हैं इस नंबर को? इस नंबर को हम पढ़ते हैं टू हंड्रेड थर्टी सिक्स। ठीक है, अब हमने इस नंबर में से जो डिजिट, तीन डिजिट आप लोगों को नज़र आ रहे हैं इसके अंदर, उनकी हमने डिफरेंट डिफरेंट डिजिट की डिफरेंट डिफरेंट प्लेस होती है। ठीक है, तो हमने वही प्लेस बतानी है। फिर लिखा हुआ है then draw beads on the abacus, और फिर उसके बाद हमने बीट्स ड्रा करने हैं अबेकस में। ठीक है, जैसा कि यहाँ पर फर्स्ट वाले में आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर इन्होंने सबसे पहले जो है वो इस नंबर को प्लेस वैल्यू लिखी। ठीक है, नंबर की प्लेस वैल्यू लिखी टू, टू कौन सी प्लेस पर है, हंड्रेड्स की, देन थ्री, थ्री टेंस की प्लेस पर है, एंड then six जो है वो कौन सी प्लेस पर है, यूनिट की प्लेस पर। अब टू हंड्रेड के प्लेस पर है, ये तो आपको नंबर पढ़ के भी पता चल जाएगा। जैसे हम इस नंबर को पढ़ रहे थे टू हंड्रेड थर्टी सिक्स, तो टू हंड्रेड पढ़ रहे थे ना, तो इसी तरह से हमने यहाँ पर डिजिट लिखा पहले टू मतलब नंबर लिखा और फिर उसके बाद हंड्रेड्स स्पेलिंग्स में लिख दिया। फिर हमने एक डिजिट लिखा थ्री, फिर उसके बाद उसकी प्लेस बता दी टेंस पर है वो। ठीक है, फिर इसी तरह से सिक्स लिखा और उसकी प्लेस बता दी वो कौन सी प्लेस पर है, यूनिट की प्लेस पर है। ठीक है, और इसी तरह से फिर हमने एक अबेकस में बीट्स भी ड्रा किए, ये हंड्रेड देन टेंस और देन यूनिट. हंड्रेड का एच, टेंस का टी और यूनिट का यू. तो जितने भी डिजिट जो हमारे पास जो नंबर था हंड्रेड्स की प्लेस पर वो कौन सा था, टू। तो हमने इसके अंदर जो है वो टू बीड्स ड्रा कर दिए हंड्रेड वाले में, एच वाले में, ठीक है, ग्रीन से। फिर उसके बाद थ्री जो था वो टेंस के प्लेस पर था, तो टी वाले में हमने रेड कलर थ्री हमने बीड्स ड्रा कर दिए हैं। और फिर the last one is unit, U, ठीक है, यूनिट वाले में कौन सा नंबर है, वो है सिक्स, तो हमने यहाँ पर ब्लू कलर के सिक्स बीड्स ड्रा कर दिए हैं। इसी तरह से आप लोगों ने बी, सी, डी और ई ये सारे सम्स जो हैं वो आप लोगों ने करने हैं, ठीक है। टू जो है वो आपका क्लास वर्क है, B and C, B and C is your class work, ठीक है। बी और सी जो है वो आपका क्लास वर्क है। और फिर उसके बाद D and E it's your homework, ये जो है ये आपका होमवर्क है, ठीक है। इसी तरह से आपने जो है वो नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, बी वाले में क्या नंबर लिखा हुआ है, फाइव हंड्रेड सिक्सटी वन। तो फाइव की प्लेस वैल्यू क्या होगी, वो होगी हंड्रेड, क्योंकि हमने पढ़ के देखा फाइव हंड्रेड, तो हमने यहाँ पर फाइव लिखना है नंबर और फिर स्पेलिंग्स में हंड्रेड्स, और फिर उसके बाद सिक्स, सिक्स लिखना है नंबर और फिर उसके बाद टेंस, क्योंकि सिक्स जो है वो टेंस की प्लेस पर है। इसी तरह से the last number is one, और वन कौन सी प्लेस पर है, वन है यूनिट की प्लेस पर, ठीक है। ये लिखने के बाद फिर हमने जो है वो बीड्स भी ड्रा करने हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया फर्स्ट वाला जो है वो हंड्रेड का है, ठीक है, और हंड्रेड वाले में कितने बीड्स आएंगे, फाइव बीड्स आएंगे। This is one two three four and five, ठीक है, हंड्रेड वाले में फाइव बीड्स आएंगे। इसी तरह से टेंस, टेंस में किस कलर के बीड्स होंगे, रेड कलर के, और कितने बीड्स होंगे, सिक्स, तो हम सिक्स बीड्स ड्रा करते हैं। This is one two three four five and six, ठीक है। And the last one is unit, और यूनिट में कौन सा नंबर है, वन, तो ऑटोमेटिकली यूनिट में uh, कितने बीड्स आएंगे, वन, सॉरी यूनिट में कितने बिट्स आएंगे, यूनिट में आएंगे वन, और किस कलर के आएंगे, वो आएंगे ब्लू कलर के, ठीक है। This is one. इस तरह से आपने अपना क्लास वर्क और होमवर्क दोनों करना है, ठीक है, और बहुत नीट एंड क्लीन करना है। Okay, so best of luck, अल्लाह हाफिज़।